इसक्त मौजूध है हमनाची के प्रेस क्लub में आप देख सके हैं गिंगाओब जया वे हैं dh ai mta बात करते कि उनको किस तरह के परिशानियों का सामना करना पड़ता है मेरा नाम मुहम्मद फैजियाब है मैं साइन कॉलेज का स्टूडेंट हूँ मैं बुटी मोन में रहता हूँ और हम लोग साइन कॉलेज मेंडिमिशन 2017 में करवाया था लेकिन अभी अभी तक हम लोग का दो साल हो गया पढ़ाय लेकिन अभी तक एक जाम नहीं हो रहा है तो हम लोग college के director sir से मिलने गए और director sir को बोले कि sir हमारा exam नहीं हो रहा है तो sir direct बोल देते हैं यह हमारा problem नहीं है हमने बोला कि sir यह किसका problem है बोले sir कि यह council का problem है council exam नहीं लेगा तो हम क्या कर सकते है हमारा दो साल बरबाद हो चुका है हम उसको भूल के सर को बोलेगी सर हम लोग आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं intermediate करेंगे सर हम लोग को 10th basis से admission लिया गया था वहाँ पारा medical में तो हम लोग बोले सर हम लोग को अपना जो document है सर जमा यहाँ दे दीजिए हम लोग intermediate करेंगे और फिर आगे की पढ़ाई करेंगे तो सर उसमें भी नामंजूर है बोलते अगर तुमको document चाहिए तो तुमको जो first year का fee है उसको killer करना होगा इसकॉलर सीप आता है उसमें से 2000 देना होगा जो की मतलब की डेड़ मंत का ट्रेनिंग किये थे उसमें से भी 5000 लिया जा रहा है कि यहीं सब बोले की पूरा killer करोगे उसके बाद ही documents मिलेगा नहीं तो फिर जब्त कर लिया जाएगा कॉलेज में कि अभी हम 30,000 जमा कर चुके हैं हाँ हम लोग टोटल है टोटल पंद्रवीश हैं अब है कि एड्मिशन कराया गया था उसमें सिर्फ बोला गया था कि आपका जैसे यरली फी वहां लेता है फिर्स्ट यर में 51,700 रुपी लिया जाता है उसमें से ये नहीं बोला गया था कि आपका इस्कोलर्शिप का पैसा काटा जाएगा ये ने बोला गया था कि आपका अलग से ट्रेनिंग का फी लिया जाएगा और हम लोग का स्कॉलर्सी भरने के लिए 200 का बोनाफाइड भी दिया गया बचों का मामला है कोई भी इस्टिश्वीयों नहीं है या एफलिहाइशन नहीं है वो नहीं चला सकता और जड़ी फाइनली उसको सेटिफिकेत नहीं देता है यह सीधा सीधी चीटिंग का मामला बनता है उस केस में उस इंस्टिटूशन्स या उसके माली के खिलाब फायार करना चाहिए इन लोगों को हमारे हिसाब से जदी ये लोग आते हैं फायार करके तो उसमें हम इंक्वैरी करवा देंगे इंवेस्टिगेशन करा देंगे और जन्हींत या चीट अधायर करके और अन भी तरीके से भी सरकार को हम लोगे हैं अपने जो जनसभाव उसके माध्यमत्याँ से कि इस तरह के बच्चों का और अन्य बच्चों का एक्सप्राटेशन नहीं हो इन लोगा तो हुआ ही है अध्मिशन लेने के बाद हम लोगों को यह दिकत मतलब कि दो शाल तक हम लोगा तो एक तो अच्छे से पढ़ाई मतलब हुआ उसके बाद फिर जब एक्जाम नहीं होने लगा तो फिर हम लोगों ने का अभी दर्खवास कि किस थे कंसलिंग से पता करने के बाद पता चला है कि यह कॉंसिलिंग जो तें दो ने बंड्यरक जो अथा कि 18 में बंद हो चुका था तो हम लोग को एक सार डार्क्ष में रखा गया है इसके बाद फिर सेकेंड मे आती है कि हम लोगह, हमारे जो सेनियरत थे, लोगह पिर स्टूड़न को श्रिफ फ्लमता क गया अचिछ नंब HAI का만टीति का लिया गया है क्योंकि बहुत काम रहने के बावज़त हमारे पेरस नहीं आ पाए हैं जैसा कि आपने देखा वीजूल में छात्रों के भविश के साथ काफी खेलवार किया जा रहा है राची यसे सहर में राची की सरकार अभी तक चुपी साधे हुए है इस वक्त इन्हा के कॉलेज का डायरेक्टर का मानना है कि अगर तुम्हें अपने डिगरी वापस लेना है तो तुम को पैसा देना पड़ेगा चातरों के अलग-अलग समस्यां को लेकर चातर प्रेस कलब पहुँच चुके हैं और इनका सबसे बड़ा समस्या इनको एक्जाम देने का मौका नहीं दिया गया दो सल पढ़ाई के पूरे हो चुके हैं कैमरामेन अभिशेक आनंद के साथ मैं समधाता सुभम कुमार पी थी निनूज इंडिया बियॉंड डेडलेंच